Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं जियो फाइनेंस के बारे में, जो कि हमारे मेंबर्स ने ही रिक्वेस्ट किया है। तो ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको भी एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। इंडेक्स एनालिसिस के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। इस टाइप के daily free learning trade, short term long term stocks वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, तो ये जाकर आप डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर सकते हैं। फिलहाल अगर हम अभी स्टॉक की बात करते हैं, ये मैंने आपको पहले भी शेयर किया है और अभी भी व्यू सेम है इसमें, मैंने आपको पहले भी कहा था इसमें कोई बड़ा मोमेंटम आपको मिलने नहीं वाला है। जितना बड़ा ये स्टॉक है और जैसा फंडामेंटल अभी इसका चल रहा है, तो बहुत कम टाइम है कि इसमें आपको बाइंग दिखेगा, बहुत कम चांस है यहाँ पर। और ब्रेकआउट की अगर हम बात करते हैं तो ये रेंज है, इसके ऊपर अगर प्रॉपर ब्रेकआउट आपको दिखता है तभी बाइंग के लिए मूव कर सकता है, बाकी फिलहाल सेलिंग हो सकता है। बॉटम लेवल रिटेस्ट कर सकते हैं हम, जो कि थ्री टेन का लेवल है। थ्री टेन का लेवल अगर हम ब्रेकडाउन करके निकलेंगे देन आपको डायरेक्टली टू सेवेंटी के आसपास का लेवल देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद भी आप कंटिन्यू कर सकते हो। फंडामेंटली अगर आप देखोगे तो I think already over valued चल रहा है, जितना मैंने लास्ट टाइम में देखा था तो ज़्यादा अच्छे प्राइस पर है नहीं जहाँ पर हम बाइंग कर सकते हैं। और अगर आप आ, सिर्फ स्टॉक का नाम देख कर लेते हो कि भाई रिलायंस इंडस्ट्रीज से आता है या उस तरीके से अगर आप देखते हो ना, तो मुझे नहीं लगता कि अभी शॉर्ट टर्म में आपको कोई बहुत बड़ा ग्रोथ यहाँ पर मिलेगा। थोड़ा बहुत मोमेंटम हो सकता है। अगेन ये जो रेंज मैंने आपको दिया था कि इसका ब्रेकआउट होता है तब भी कोई ज़्यादा वो नहीं होगा, आपको मोमेंटम नहीं मिलने वाला है। सेम वैसा ही रहा, अभी के लिए ये ब्रेकआउट आपका यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। ये ब्रेकआउट अगर आप करके निकलते हो ना तब भी सेम रेंज ही है कि भाई ये रेंज जब तक ब्रेकआउट नहीं होता है ना तब तक कोई बहुत बड़ा मोमेंटम नहीं होना है। इसके पहले भी अगर आप मोमेंटम देखोगे, ये जो बड़े कैंडल्स हैं इसमें आपको बनते हुए दिखते हैं और इसके बाद आपको सेम वैसे ही कंसोलिडेशन देखने के लिए मिलता है। अभी फिर से हम रेजिस्टेंस के आसपास ट्रेड कर रहे हैं, थ्री थर्टी के आसपास का लेवल है। ये अगर आप ब्रेकआउट करते हो तो आप थ्री फिफ्टी के लेवल तक जा सकते हैं, बट यहाँ से फिर से रेजिस्टेंस लेकर आप सेलिंग के लिए आ सकते हो, जो कि थ्री टेन का लेवल होने वाला है। तो अगेन ये ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन दोनों दे सकता है, मतलब ब्रेकआउट कर सकता है और रिवर्सल कर सकता है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म में बाइंग प्लान कर रहे हो तो मेरे अकॉर्डिंग अवॉइड करना चाहिए। मिड टर्म लॉन्ग टर्म का प्लानिंग है तो वेट करो लेवल्स का, जब करेक्शन पर मिलता है तब आप प्लान कर सकते हो। फिलहाल अगर आप अभी की बात करते हो तो करीब हम छः महीने से कंटिन्यू साइडवेज ही हैं, जो आप यहाँ पर मोमेंटम देख रहे हो पूरा ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोअर लो के फॉर्मेशन में ही हैं अभी तक, और अभी तक भी कोई भी हायर हाई का फॉर्मेशन शिफ्ट हुआ नहीं है। लो हम ब्रेक करते जा रहे हैं, अगेन ये वाला लो ब्रेक करता है तो टू सेवेंटी का लेवल है जो डाउन साइड पर दिख सकता है। तो जियो फाइनेंस की अगर मैं बात करूं तो मुझे तो पर्सनली बाइंग के लिए नहीं दिख रहा है, ना ही बुलिश दिख रहा है, ठीक है। अगर आप इस ब्रेकआउट पर बाइंग करने का ट्राई कर रहे हो तो आई थिंक ट्रैप हो सकते हो, ठीक है। ये कंप्लीटली ट्रैप है क्योंकि बाइंग ट्रैप यहाँ पर किया है इसने, सेलिंग ट्रैप, तो यहाँ से बाइंग ट्रैप कर सकता है। तो वेट कर लो जब तक कि प्रॉपर इसका ब्रेकआउट ना हो, तब तक बहुत बड़ा मोमेंटम मत प्लान करना, अदरवाइज वहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.